Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह अर्थशास्त्र और उसमें खास करके व्यष्टि अर्थशास्त्र का पार्ट नंबर दो यानी उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत हम देख रहे हैं। एक बेहद खास और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चैप्टर है, और इसका एक बेहद खास टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं और वो है Mang Vakra Me Chalan Tatha Parivartan, यानी what is difference between the movement and shift in demand curve. बहुत इंपॉर्टेंट और खास टॉपिक है, इसको बहुत डिटेल में देखेंगे और एक बार में सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे। पर एक बात का और ध्यान रखिएगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा फ्री में पा रहे हैं, Magnet Brains Hindi Medium पर मोर प्रिसाइजली। और यहां पर आप UP board, Bihar board, Madhya Pradesh board, किसी भी बोर्ड की NCERT पैटर्न में बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा पा सकते हैं। आप हिंदी माध्यम में किसी और जगह जाने की जरूरत नहीं है और ना आपको यहां किसी कूपन कोड या डिस्काउंट ऑफर की जरूरत पड़ेगी। तो इसी के साथ आप बने रहिए Magnet Brains Hindi Medium पर, अपनी निःशुल्क शिक्षा को लेते रहिए, अपनी पढ़ाई को स्ट्रांग बनाते रहिए और स्टार्ट करते हैं ये बेहद खास और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है Mang Vakra Me Chalan तथा उसमें परिवर्तन। अब देखिए, मैंने आपसे इसके पहले मांग वक्र और बाजार मांग वक्र, व्यक्तिगत मांग वक्र, सारी चीजें डिस्कस की थी, लेकिन एक चीज और आपसे डिस्कस किया था। मैंने आपसे यह भी बताया था कि मांग वक्र को या मांग को प्रभावित करने वाले दो डिवीजन्स होते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो मांग को प्रभावित करती है, देखिए मांग को जो प्रभावित करती है वो दो तरह के तत्व तत्व होते हैं। एक तत्व जो होता है वो होता है कीमत अकेले और एक होता है कीमत के अतिरिक्त। ध्यान से समझिएगा, आपको सारी कहानी समझ में आ जाएगी। कीमत के अतिरिक्त, ठीक बात, ये दो चीजें हमने देखी थी। तो कीमत में तो जिस वस्तु की मांग की बात होगी उसी वस्तु की कीमत आ जाएगी कि भाई कीमत उसकी मांग को प्रभावित करेगा, कीमत बढ़ने से मांग घटेगी और कीमत घटने से मांग बढ़ेगी। हमने मांग का नियम भी इसी संदर्भ में देख लिया था। कीमत के अतिरिक्त में हमने एक क्या देखा था, उपभोक्ता की आय, जल्दी बताते जाइए। और क्या देखा था, संबंधित वस्तुओं की कीमत, संबंधित वस्तु की कीमत, उस वस्तु की नहीं, संबंधित वस्तु की कीमत, जिसमें स्थानापन्न और पूरक दो तरह की वस्तुएं देखा था। क्लियर है। उसके अलावा और क्या देखा था, रुचि या फैशन, ठीक बात, ये भी हमने देखा था। उसकी रुचि किसमें है, उसका फैशन किसमें है, या तकनीक किस तरह का है, हो सकता है तकनीक में कोई परिवर्तन तो नहीं आया है। फिर हमने क्या देखा था, जलवायु, ठीक। और क्या देखा था, आ, धन का वितरण समान है कि असमान है। और क्या देखा था, सरकार की नीतियां।
सरकार की नीति, और क्या देखा था, जनसंख्या का आकार, है ना, इस तरह की चीजें हमने देखा था, हमने देखी थी। अब ये जो पॉइंट्स हैं ये भी मांग को प्रभावित करेंगी, तो मांग वक्र को भी प्रभावित करेंगी, और कीमत तो करेगा ही करेगा। कीमत और मांग में तो नकारात्मक संबंध है, इसलिए मांग वक्र ऊपर से नीचे की तरफ झुकी हुई रहती है। लेकिन जो मांग वक्र है ये केवल ऊपर, अच्छा अब मैं आपको एक चीज और समझा देता हूं कि मांग वक्र में परिवर्तन होता किस प्रकार है। वो दो तरह का परिवर्तन होता है। एक तो मांग वक्र जो होता है वो ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर जाती रहती है, मतलब या तो डाउनवर्ड होगा या ऊपर अपवर्ड होगा। इसको कहा जाता है संचलन या आंदोलन या चलन, अंग्रेजी में कहते हैं मूवमेंट इन डिमांड कर्व। सारी कहानी बेसिक में समझ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। इसको संचलन कहा जाता है, ठीक बात है। और एक किस प्रकार का चेंज होता है, एक होता है कि मांग वक्र अपने जगह से या तो दाईं ओर चली जाएगी या अपने जगह से बाईं ओर चली जाएगी, ठीक। यानी मांग वक्र का ये मोमेंट है, इसको कहते हैं शिफ्ट। एनसीईआरटी में हिंदी में भी शिफ्ट ही लिखा है, यानी कि आगे पीछे हो जाना, शिफ्ट हो जाती है दाएं या बाएं तरफ। अब आप कहेंगे सर ये कैसे होता है, तो ये कारक, ये जो होता है वो इन्हीं के कारण होता है। जब कीमत अपना रोल प्ले करती है तो कीमत के रोल प्ले करने से ये ऊपर नीचे वाली कहानी होती है। और यहां पर दो चीजें देखी जाती हैं, या तो विस्तार या तो संकुचन, ठीक। सर थोड़ा ज्यादा हो रहा है, बिल्कुल चिंता मत करिए, अभी और डिटेल में समझाता हूं। जब कीमत के वजह से मांग वक्र ऊपर नीचे होती है तो विस्तार और संकुचन होता है, और यहां मांग वक्र ऊपर नीचे होगी। एक ही मांग वक्र पे, ये दो नहीं बनेगा, मैंने दो बना दिया समझाने के लिए, एक ही मांग वक्र रहेगा, ये कभी ऊपर आएगी कभी नीचे जाएगी, ठीक बात। और यहां पर क्या होगा, यहां पर मांग वक्र या तो राइट में शिफ्ट हो जाएगी या लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगी, ऊपर नीचे वाली कहानी नहीं होगी। अब मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं और फिर मैं अपने मेन पॉइंट्स पर हम आते हैं ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। अब जरा यहां देखिए मेरे साथ ध्यान से, यहां मैंने लिख दिया, लेट सपोज यहां मैंने ले लिया कीमत और यहां मैंने ले ली मांग, ठीक। ये दो कहानी मैंने बना ली। कीमत को मैंने कर दिया 10 से 20 और मांग को कर दिया 20 से 10, ठीक। यहां मैंने क्या किया है, कीमत में छेड़छाड़ की है। अच्छा एक और कंडीशन लेता हूं, यहां मैं लेता हूं, यहां लेता हूं कीमत और यहां लेता हूं मांग। आपको पूरी कहानी समझा देता हूं, बाकी लिख के नोट्स तो मिल ही जाते हैं आपको। अब कीमत यहां मैं कर लेता हूं, लेट सपोज यहां कीमत बढ़ी थी, अब घटा लेते हैं, 20 से 10, ये कर लिया 10 से 20। अब आपके सामने दो सिचुएशन है। एक तो आप ये कंफर्म है कि यहां कीमत में परिवर्तन हो रहा है, मांग उसके वजह से चेंज हो रही है। यहां क्या हो रहा है, कीमत के बढ़ने से मांग घट रही है। मांग का नियम तो यही बताता है ना कि कीमत और मांग में हमेशा विपरीत संबंध होता है या इनवर्स रिलेशनशिप होती है। यहां कीमत घटने से मांग बढ़ रही है, तो वो कंडीशन जहां पर कीमत के बढ़ने से मांग घट जाए, इसको कहते हैं मांग का संकुचन। क्या कहते हैं मेरे साथ बोलिए, मांग का संकुचन, या अंग्रेजी में कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। क्या कहते हैं सर? Contraction of demand. दूसरी सिचुएशन क्या है? कीमत के घटने से मांग बढ़ रही है, यह होता है मांग का विस्तार, ठीक, और इसको कहते हैं एक्सपेंशन ऑफ डिमांड। क्या कहते हैं? एक्सपेंशन ऑफ डिमांड, कुछ लोग एक्सटेंशन भी कहते हैं। अब ये दो सिचुएशंस तो आपको समझ में आ गई। कीमत के बढ़ने से अगर मांगी गई मात्रा घट रही है, इसे मांग का संकुचन कहते हैं। कीमत के घटने से अगर मांग बढ़ रही है, इसे मांग का विस्तार कहते हैं। ध्यान रखिए, जो, जो इसमें केवल अभी कीमत की बात की जा रही है, कीमत वाला पॉइंट मांग को प्रभावित कर रहा है, बाकी कीमत के अतिरिक्त है, वहां कीमत कांस्टेंट रहेगी, ठीक बात। अब जरा इसके ग्राफ को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई चलन क्या होता है, विस्तार क्या होता है। ध्यान से समझिएगा। तो पहले वाले को अगर मैं ड्रॉ करूं, ये मैंने पहले वाले को ड्रॉ करना शुरू किया, ठीक, यहां ले लिया x, यहां ले लिया y, यहां ले ली मैंने इस y axis पे कीमत, ये लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, यहां ले लिया मांग, ठीक बात। अब यहां कीमत मैंने ले ली 10 और यहां ले ली 20, यहां मांग ले लिया, ये भी 0 से 10 और ये 20, ठीक। अब कीमत 10 है तो मांग 20 है, कीमत 10 मांग 20, एक पॉइंट यहां लगा लिया। फिर कीमत 20 हो गई तो मांग 10 हो गया, कीमत 20 पे मांग 10। अब ध्यान से समझिएगा, पहले मांग का वक्र यहां था पॉइंट, अब ये यहां चला गया, तो मुझे क्या करना पड़ा, नीचे से इधर ऊपर की तरफ जाना पड़ा। कहां जाना पड़ा? ये नीचे से ऊपर की तरफ यहां आना पड़ा, आना पड़ा ना। ये क्या देखा आपने, ये मांग वक्र कैसे गया है? अपवर्ड, ऊपर की ओर संचलन, ऊपर की ओर संचलन। दोबारा समझिए, कीमत के बढ़ने से मांग घट गई तो मांग वक्र में ऊपर की ओर संचलन हो गया, इसको बोलते हैं अपवर्ड मूवमेंट। पहले तो यह समझ लीजिए कि कीमत की वजह से मांग घटे या बढ़े, होगा संचलन, वृद्धि या कमी या शिफ्ट नहीं होगा, उसी मांग वक्र का संचलन होगा। लेकिन अगर संकुचन की स्थिति है तो संचलन ऊपर की ओर होगा, और जब विस्तार की स्थिति आएगी तो संचलन कैसे होगा अभी हम देखेंगे। अभी आपने समझ लिया, पहले बिंदु यहां बनी थी, अब बिंदु यहां बन गई, यहां से यहां जाना पड़ा। सर कोई डाउट है? नहीं। तो संकुचन यानी कॉन्ट्रैक्शन इसको कहते हैं जब कीमत बढ़ने से मांग घट जाए, और ग्राफ ऐसा बनेगा। यहां आ जाइए, ठीक है सर आ जाते हैं, इसको जरा ड्रॉ करते हैं, ठीक, ये एक्स ये वाई, यहां ले लीजिए कीमत, यहां ले लीजिए मांग, ठीक। अच्छा, दस से बीस हुई थी ये, बराबर बराबर का डिफरेंस हमेशा में लेते हैं, इसमें भी दस से बीस। अब यहां ध्यान से समझिए, जब बीस रुपए कीमत थी तो मांग दस था, बीस रुपए पे मांग, मांग यहां दस के ऊपर, यहां बीस, फिर दस रुपए पे मांग बीस पे आ गई, यानी पहले बिंदी कहां है, यहां है, है ना, पहले बिंदी कहां है, ऊपर है, और अब इधर नीचे की तरफ जाना पड़ रहा है, यानी यहां से आपको आना पड़ेगा यहां। अब आपने क्या देखा, यहां पर सीधे सीधे मांग वक्र का नीचे की ओर संचलन देखा है। क्या देखा है, नीचे की ओर संचलन, ठीक, जिसको बोलते हैं डाउनवर्ड मूवमेंट, डाउनवर्ड मूवमेंट। ये क्या है, अपवर्ड मूवमेंट। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कीमत के घटने से मांग बढ़ जाए तो इसको बोलते हैं मांग का विस्तार, और यहां पर नीचे की ओर संचलन होगा जिसको बोलते हैं डाउनवर्ड मूवमेंट। और अगर मान लीजिए कीमत के बढ़ने से मांग घट जाए तो इसको बोलते हैं मांग का संकुचन, और यहां ऊपर की तरफ संचलन होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपको एक साथ सारी चीजें इसमें क्लियर हो जा रही हैं। कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? नहीं सर। मैंने आपसे चर्चा करनी है संचलन और मांग वक्र में परिवर्तन की, ठीक बात। तो यहां पर संकुचन और विस्तार उसके दो पार्ट हो जाते हैं। अगर आप इसको अभी मैं ग्राफ से भी दिखा दूंगा, इसको टेबल से भी आपको, जैसा मैंने यहां से शुरुआत किया है कि मांग वक्र में आंदोलन या संचलन के दो हिस्से होते हैं, मांग में विस्तार और दूसरा होता है मांग में संकुचन, और यह होता है कीमत के कारण। बिल्कुल पहला वाला भाग इस टेबल का आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है? नहीं नहीं सर। मांग वक्र है, उसमें दो तरह की चीजें होंगी, या तो उसमें परिवर्तन होगा या इसको बोला जाता है शिफ्ट, ठीक, इसमें शिफ्ट होगा, और इसको बोला जाता है मोमेंट। मोमेंट उसी मांग वक्र में, दूसरा शिफ्ट नहीं होगा। तो इस मोमेंट के दो भाग होते हैं, मांग में विस्तार, मांग में विस्तार मतलब कीमत घट गई मांग बढ़ गई, मांग में संकुचन कीमत बढ़ गई मांग घट गई, नतीजा क्या हुआ आपके सामने। ठीक बात है, कोई डाउट है, कोई समस्या लग रही है? नहीं नहीं सर, अच्छा ठीक है, वेरी गुड। आगे अब इस दूसरे वाले पार्ट पे आते हैं कि मांग में परिवर्तन कैसे होगा, इसको भी मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूं। अब देखिए होता क्या है, लेट सपोज मान लीजिए यहां पर कंडीशन आ गई, ये कीमत, अब ये कीमत के अतिरिक्त कारण से होगा, कीमत में कोई चेंज नहीं होगा। यहां आ गई मांग, ठीक, कीमत पहले भी दस थी अभी भी दस है, लेकिन मांग दस से बीस हो गई। दूसरी सिचुएशन लीजिए, कीमत पहले भी दस थी अभी भी दस है, लेकिन मांग 20 से 10 हो गई। अब ये दो सिचुएशंस हैं आपके सामने। इन सिचुएशंस में कीमत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, यानी ये कीमत के अतिरिक्त किसी और कारण से हुई है। हो सकता है इस वाले केस में जैसे मांग बढ़ी है तो हो सकता है उपभोक्ता की आय बढ़ गई हो, उसकी पसंद बढ़ गई हो, उसकी रुचि बढ़ गई हो, जलवायु उस वस्तु के लायक हो, जनसंख्या में वृद्धि हो गई हो, तो ये मांग बढ़ गया। और इस केस में इसको कहते हैं मांग में वृद्धि, विस्तार नहीं, मांग में वृद्धि। यहां क्या है, मांग घटी है, कीमत में कोई चेंज नहीं हुआ, तो इसको कहते हैं मांग में कमी। इसको बोलते हैं इंक्रीज इन डिमांड, इसको बोलते हैं डिक्रीज इन डिमांड। क्लियर बात? सर जब संचलन हो रहा था तब भी तो मांग बढ़ और घट रही थी, पर वहां कीमत भी बढ़ और घट रहा था, इसलिए उसका नाम संकुचन और विस्तार बताया गया था। यहां क्या नाम बताया जा रहा है? मांग में वृद्धि और कमी बताई जा रही है, क्योंकि कीमत के अतिरिक्त हो रहा है, ये कीमत के वजह से नहीं हो रहा है। आइए जरा इनकी भी ग्राफ की कहानी देख लेते हैं बहुत आराम से। पहले वाले को अगर मैं ड्रॉ करना चाहूं, ठीक बात, एक्स वाई कीमत मांग, कीमत कितनी हुई? कीमत अभी भी 10 बनी हुई है, ये जीरो, और मांग क्या है, 10 से 20 हो गई है। तो 10 पे पहले मांग 10 थी और 20 पे भी मांग, सॉरी 10 पे फिर मांग अपने आप 20 हो गई। तो एक कर्व जो है वो हमें यहां खींचना पड़ा इस बिंदु पर, और एक कर्व हमें ये शिफ्ट होकर अब दूसरा जो कर्व बनेगा, इसको बल्कि डॉट से आप दिखाएंगे, ये दूसरा जो कर्व होगा वो यहां आ गया। यानी क्या हो गया, ये दाईं ओर शिफ्ट, ठीक, दाईं ओर चला गया। शिफ्ट आप, मैं इसलिए शिफ्ट लिख रहा हूं कि एनसीईआरटी के किताबों में शिफ्ट वर्ड यूज किया गया है, आप आसाम से आराम से शिफ्ट लिख सकते हैं। ठीक, दूसरा, दूसरे वाले को अगर मैं खींचना चाहूं, एक्स वाई, कीमत मांग, कीमत 10, ये 10 थी, मान लीजिए 20 हो गई। तो पहले ये क्या थी, 10 पे 20, पहले ये बिंदु यहां थी, अब ये 10 के सामने 10 यहां आ गई, यानी पहले ओरिजिनल मांग वक्र यहां थी, अब ये डैश होकर बाईं ओर मांग वक्र का बाईं ओर शिफ्ट या स्थानांतरण कह सकते हैं आप, ठीक। तो अब क्लियर है पिक्चर कि यदि कीमत के अतिरिक्त अन्य कारणों से मांग बढ़ जाए तो उसे मांग में वृद्धि कहते हैं और मांग का दाईं ओर शिफ्ट हो जाता है, अंतरण भी कह देते हैं शायद, या स्थानांतरण कह लीजिए, मिलना अंतरण कहते हैं। और अगर मान लीजिए मांग में कमी कीमत के अतिरिक्त अन्य कारणों से हो जाए तो उसे मांग में कमी कहते हैं और बाईं ओर शिफ्ट हो जाता है। तो आपको दो परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं, एक उसी मांग वक्र पर ऊपर और नीचे की ओर मूवमेंट जिसको संचलन कहते हैं, और एक दाएं और बाएं ओर अंतरण या शिफ्ट जिसे बोलते हैं। तो ये आ गए मांग में परिवर्तन या शिफ्ट या अंतरण, ठीक। इसमें मांग में वृद्धि होती है, ठीक, किन कारणों से? कीमत के अतिरिक्त कारणों से, और यहां मांग में कमी होती है कीमत के अतिरिक्त कारणों से। तो यहां क्या होगा, उसी मांग वक्र पर ऊपर नीचे मूवमेंट होगा और यहां पर दाएं और बाएं ओर का शिफ्ट होगा। सर हमें बेसिक समझ में आ गया है, ठीक है। कोई डाउट हो फिर से इसको रिवाइंड करिए और फिर से देखने का प्रयास करिए। आइए कुछ नोट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं। तो मांग में विस्तार और संकुचन, और इसको कहते हैं मांग वक्र के साथ चलन। तो जब वस्तु की मांगी गई मात्रा में अन्य बातों के स्थिर रहने पर केवल वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण परिवर्तन होता है तो उसे मांग वक्र का विस्तार या संकुचन कहते हैं। यानी जब कीमत मांग को बढ़ाने घटाने लगे तो उसे विस्तार या संकुचन कहते हैं। अब एक रेखा चित्र के माध्यम से आप मांग वक्र पर चलन के रूप में देख सकते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि मांग वक्र में इसी में नीचे और ऊपर इस तरह का चलन आप विशेष रूप से देख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला कंडीशन मांग में विस्तार का देखते हैं। तो मांग में विस्तार जो होता है, एक्सटेंशन जिसे कहते हैं, अन्य बातों के समान रहने पर जब किसी वस्तु की कीमत में कमी के कारण उसकी मांगी गई मात्रा बढ़ जाए तो उसे मांग का विस्तार कहते हैं। जैसे ये 10 से 2 हो गया, ठीक है, इसे भी खींच के देख लीजिए, ये 0 2 4 6 8 10, ये कीमत हो गई, और ये <clears throat> यहां नीचे मांग ले लीजिए, ठीक है, 2 4 6 8 10 हो गई। अब 10 पे मांग 2 थी, 10 था तो ये डिमांड 2 थी, यहां थी, और फिर जब ये कीमत 2 हो गई तो डिमांड 10 हो गई, 2 के बाद यहां आ गई, तो नीचे की तरफ ये बाएं से दाएं की ओर नीचे की ओर क्या हो गया, इसका इसका मोमेंट हो गया या चलन हो गया या संचलन हो गया। तो इसको वो ये विस्तार की स्थिति है, मांग की विस्तार कहते हैं, यानी एक्सटेंशन ऑफ डिमांड, कीमत के घटने से मांगी गई मात्रा बढ़ गई। क्लियर है? अभी समझा है हमने डिटेल में? हाँ सर क्लियर है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। मांग में संकुचन क्या है, कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड किसे कहते हैं? तो मांग में विस्तार के ठीक विपरीत अन्य बातों के समान रहने पर जब किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि हो जाने से उसकी मांगी गई मात्रा में कमी आ जाती है तो उसे मांग का संकुचन कहते हैं। तो मान लीजिए यहां पर कीमत बढ़ गई और इसकी डिमांड घट गई, तो यहां पर वही मांग वक्र क्या होगा, ऐसे नीचे से ऐसे जाएगा, तो ऊपर अपवर्ड मोमेंट वहां देखा जाता है। ये मांग का संकुचन है, मैंने आपको अभी डिटेल में बताया था।
फिर जो दूसरा था जिसके कारण मांग वक्र में शिफ्ट हो रहा है दाएं और बाएं, वो आ गया पहला। तो पहला आता है मांग में वृद्धि, तो मांग वक्र में परिवर्तन इसे कहा जाता है शिफ्ट। अन्य बातों के समान रहने पर एक मांग वक्र वस्तु की कीमत और उसकी मांग के बीच विपरीत संबंध दिखाता है, लेकिन किसी भी वस्तु की मांग सदैव उसकी कीमत से प्रभावित नहीं होती, बल्कि अन्य कारणों से भी प्रभावित होती है। हो सकता है कि जनसंख्या हो सकता है कि उससे संबंधित जो वस्तु है उसकी कीमत से हो, हो सकता है जलवायु से हो, हो सकता है आय से हो, तो उनके कारण मांग वक्र में परिवर्तन होता है। जैसे उपभोक्ता की आय, रुचि, पसंद, स्थानापन्न वस्तु की प्राप्ति। तो मांग में परिवर्तन के कारण मांग वक्र अपने मूल बिंदु से बाएं या दाएं ओर खिसक जाता है। मैंने आपको अभी दिखाया था। तो मांग में वृद्धि और कमी को आप ऐसे दिखा सकते हैं। मांग में वृद्धि क्या है? जब वस्तु की कीमत समान या स्थिर रहने पर अन्य तत्वों में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग बढ़ जाए तो इसे मांग में वृद्धि कहा जाता है। क्या कारण होता है? मान लीजिए आय में वृद्धि हो जाए या लेट सपोज कि उसकी आय में कमी हो जाए तो वस्तु घटिया निम्न स्तर की है। स्थानापन्न वस्तु की कीमत बढ़ जाए, पूरक वस्तु की कीमत कम हो जाए तो उस वस्तु की मांग बढ़ जाती है ना। भविष्य में मान लीजिए कीमत बढ़ने की आशंका हो तो अभी मांग बढ़ जाएगी। जनसंख्या बढ़ जाए या आय का समान वितरण हो जाए तो मांग में वृद्धि हो जाती है। और इसी का ठीक उल्टा हो जाए, स्थानापन्न वस्तु की कीमत घट जाए, पूरक वस्तु की कीमत बढ़ जाए, या उपभोक्ता की रुचि या प्राथमिकताएं कम हो जाए, या आय का असमान वितरण हो जाए तो तो क्या होता है, मांग में कमी आ जाती है। ठीक, तो ये कमी और वृद्धि वाला सवाल है। जैसे यहां पर वृद्धि दिखाई गई है कि आय में 2000 से 5000 हो गया, कीमत में कोई चेंज नहीं है, अपने आप मांग बढ़ गई, तो ये मांग वक्र में मांग में वृद्धि हो गई और मांग वक्र फिर क्या हो जाएगा, दाएं ओर दाएं ओर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक, और इसी का ठीक उल्टा मांग मांग में कमी में क्या होगा, मांग वक्र क्या होगा, बाएं ओर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक, हो सकता है ये 20 से 15 हो जाए, बस सीधी सी बात। और ये 5000 से 2000 आय हो गई रहे। तो मांग में वृद्धि और कमी का ये एक आ, हमने डिटेल में वर्जन देखा है। तो मांग में जो विस्तार और संकुचन होता है उसके कारण मांग में आ, संचलन होता है ऊपर नीचे का। विस्तार में नीचे की ओर संचलन होगा और आ, जो संकुचन होगा उसमें ऊपर की ओर होगा। और मांग में कीमत के अतिरिक्त कारण जब होते हैं तो उसमें परिवर्तन होता है। तो मांग में बढ़ने से मांग में वृद्धि होती है, दाएं ओर खिसकता है मांग वक्र, और मांग में कमी होने से बाएं ओर खिसकता है मांग वक्र। तो बहुत डिटेल में मैंने आपको यहां पर ये चीजें समझा दी हैं। इसमें कोई डाउट, परेशानी, समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में लिखते चलिएगा। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि ये सारी की सारी निःशुल्क पढ़ाई आप मैग्नेट ब्रेन्स के किसी भी प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम पर जाके वहां भी सीबीएसई हिंदी मीडियम सेलेक्ट कर लीजिए, सारे वीडियोस आपको लाइन वाइज वहां पर मिल जाएंगे। एप्लीकेशन से भी पढ़ सकते हैं और हर जगह ये पढ़ाई निःशुल्क है। और ये जितने कोर्सेज आप देख रहे हैं, CBSE English medium, NTSE olympiad, CUET, UP board, Bihar board, सारी शिक्षा निःशुल्क है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स और ई बुक्स के भी लिंक हैं, नोट्स की आपको प्रोवाइड किए गए हैं, नोट्स आप पढ़ लेके आराम से पढ़ सकते हैं। लेने की सारी विधियां भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, ट्विटर, टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इनको भी फॉलो करते रहिए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में इस चैप्टर के और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, कीमत लोच, मांग की लोच, ये सब समझते हैं। तब तक टेक केयर, बाय बाय।